Hydrocarbon से JEE main में 2015 में एक क्वेश्चन आया, which compound would give 5 keto 2 methyl hexanal upon ozonolysis. ये पांच ऑप्शंस हैं, ठीक है ना। जरा सा मैं आपको ओजोनोलिसिस के बारे में बताता हूं। ओजोनोलिसिस एक्चुअली दो तरह की होती है, ठीक है ना। एक होती है रिडक्टिव ओजोनोलिसिस, और रिडक्टिव ओजोनोलिसिस में रिएजेंट होता है ozone followed by zinc water या फिर डाईमिथाइल सल्फाइड, जिंक वाटर या फिर डाईमिथाइल सल्फाइड। और एक होती है ऑक्सीडेटिव ओजोनोलिसिस। ऑक्सीडेटिव ओजोनोलिसिस में रिएजेंट होता है ओजोन, फिर H2O या फिर H2O2, right. बात समझ में आ गई। अगर हम कोई अल्कीन ले लें, मैंने जानबूझकर एल्कीन के डबल बॉन्ड के एक कार्बन पे H लिया है और एक कार्बन पर H नहीं लिया है, और रिएजेंट को देखकर ही आपको पता लगाना पड़ता है, रिएजेंट को देखकर ही आपको पता लगाना पड़ता है कि ये जो है रिडक्टिव ओजोनोलिसिस हो रही है या ऑक्सीडेटिव ओजोनोलिसिस हो रही है, ठीक है ना। तो अगर रिडक्टिव ओजोनोलिसिस हो रही है तो आपको क्या करना है, ये बॉन्ड तोड़ना है। हम एक स्लोगन देते हैं, बॉन्ड तोड़ो ऑक्सीजन जोड़ो। तो आप एक काम करें, इस बॉन्ड को तोड़ दें, डबल बॉन्ड को, और इधर ऑक्सीजन जोड़ दें, इधर से इस बॉन्ड को तोड़ दें और इधर ऑक्सीजन जोड़ दें। आप देखें इधर मिलता है एल्डिहाइड और इधर मिलता है कीटोन, राइट। यानी कि रिडक्टिव ओजोनोलिसिस में डबल बॉन्ड के जिस कार्बन पर हाइड्रोजन है वहां से तो हमें एल्डिहाइड मिलता है, और जिस कार्बन पर हाइड्रोजन नहीं है वहां से हमें क्या मिलता है, कीटोन मिलता है। अगर हम इसी की ऑक्सीडेटिव ओजोनोलिसिस करवा दें, इसी कंपाउंड की अगर हम ऑक्सीडेटिव ओजोनोलिसिस करवा दें, ठीक है ना, H2O या फिर H2O2 की प्रेजेंस में, तो जहां से हमें रिडक्टिव वाले केस में एल्डिहाइड मिला था वहां इसमें एसिड हो जाएगा, और जहां से हमें रिडक्टिव वाले केस में कीटोन मिला था वहां कीटोन ही रह जाएगा। आइडिया ये है कि जो एल्डिहाइड है ना वो इस H2O2 से जो इस रिएक्शन के दौरान बनता है या आप बाहर से भी ले सकते हैं, उस H2O2 से ऑक्सीडाइज होकर ये एल्डिहाइड एसिड में कन्वर्ट हो जाता है। But ketones are not oxidize under normal conditions, तो ये कीटोन जो है वो कीटोन की तरह ही रह जाता है, ठीक है ना। तो आपको बस ये ध्यान रखना है कि अगर रिडक्टिव ओजोनोलिसिस हो रहा है तो आप डबल बॉन्ड को तोड़ें और ऑक्सीजन जोड़ें, ठीक है ना, बॉन्ड तोड़ो ऑक्सीजन जोड़ो। अगर ऑक्सीडेटिव ओजोनोलिसिस हो रहा है तो आप देख लें जिधर की ओर हाइड्रोजन है उधर की ओर तो एसिड, और जिधर हाइड्रोजन नहीं है उधर की ओर से कीटोन ही मिलेगा, ठीक है ना। अच्छा, अव्वल तो वो हमेशा क्वेश्चन में आपको हिंट दे देते हैं कि वो कौन सी वाली ओजोनोलिसिस करवा रहे हैं, यानी कि वो रिडक्टिव ओजोनोलिसिस करवा रहे हैं या ऑक्सीडेटिव ओजोनोलिसिस करवा रहे हैं, ऐसा हिंट हमें क्वेश्चन में मिल जाता है। लेकिन मान लो कोई हिंट नहीं मिले तो ऐसे में हमें ये जानना चाहिए कि जो एल्कीन्स होते हैं ना, एल्कीन्स के लिए अगर ओजोनोलिसिस करवाई है तो वो मोस्ट कॉमनली रिडक्टिव होगी। अल्काइंस के लिए अगर आप ओजोनोलिसिस करवाओगे तो वो मोस्ट कॉमनली ऑक्सीडेटिव होगी। जैसे इसमें रिडक्टिव में डाई कीटोन और ऑक्सीडेटिव में एसिड, 2 मोल एसिड के मिल जाते हैं। ये भी टूटता है, ऑक्सीडेटिव में टूटता है, रिडक्टिव में नहीं टूटता। तो ध्यान रखें, एक बार फिर से बताता हूं, in case of alkene most commonly reductive ozonolysis takes place and in case of alkyne most commonly oxidative ozonolysis is carried out, ठीक है ना। बात समझ में आ रही है? नहीं समझ में आ रही है? क्लियर हो रही बात? अब हमारे पास चार ऑप्शन है। उन्होंने एल्कीन लिया और उन्होंने ये नहीं बताया कि ये रिडक्टिव ओजोनोलिसिस है कि ऑक्सीडेटिव। तो हम क्या करते हैं, जब ये एल्कीन है तो हम इसको रिडक्टिव ही मानकर चलेंगे, और वैसे भी उन्होंने प्रोडक्ट में एल्डिहाइड या कीटोन पूछा है, ठीक है ना। जरा देखें ऑप्शन ए को देखें। ऑप्शन ए में उन्होंने ये बनाया कि भाई यहाँ डबल बॉन्ड है और यहाँ मिथाइल है और यहाँ मिथाइल है, राइट। अगर आप इसकी ओजोनोलिसिस करवाते हो फॉलोड बाय जिंक वाटर, यानी हम रिडक्टिव ओजोनोलिसिस करवा रहे हैं, और बॉन्ड तोड़ के आप देखें आपको क्या करना है, स्केलेटन में कोई चेंज ना करें, केवल यहाँ डबल बॉन्ड ओ लगाएं और यहाँ डबल बॉन्ड ओ लगाएं। ये क्या है देखो, ये एक डाइकीटोन है, तो ये हमारा आंसर नहीं हो सकता, क्योंकि हमारा आंसर होना चाहिए, हमारा आंसर क्या होना चाहिए, 5 कीटो 2 मिथाइल हेक्सेनल, उन्होंने पहले से बता रखा है। चलो ऑप्शन बी लेके ट्राई करते हैं। ऑप्शन बी में देख लें आप, यहां पर है CH3 और एक CH3 इन्होंने यहां लगा रखा है। अंडर सिमिलर कंडीशंस अगर हम इसको ब्रेक करवाएं तो आप देखें बच्चे, यहां पर हमें मिलने वाला है एक कीटोन और यहां पर मिथाइल के बाद यहां पर हमें मिलने वाला है एक एल्डिहाइड। आपको तो पता है आईयूपैक नेमिंग में एल्डिहाइड जो है वो कीटोन से ज्यादा सीनियर होता है। तो अगर आप इसकी नंबरिंग करें 1 2 3 4 5 और 6, तो आप देखें ये बन जाता है 5 कीटो 2 मिथाइल हेक्सेनल, ठीक है ना। यही हमारा आंसर हो गया। So our answer for this question is option B, ठीक है ना। आप चाहें तो बाकियों का करके देख लें, वैसे ही कट करके देख लें, वो ये कंपाउंड नहीं बनाएंगे, ठीक है ना, ये कंपाउंड नहीं बनाएंगे। इसको नोट कर लो जरा।